लेकिन प्रैक्टिकली ग्राउंड पर जो आउटपुट है वो ज़ीरो है। अगर ग्राउंड पे लोगों को मिल रहा होता तो किसान पंजाब के धरने धरने पर ना बैठे होते। अगर ग्राउंड पे मिल रहा होता तो मोदी जी आप जो 400 पार 400 पार कह रही थी बीजेपी, वो आंकड़ा 400 से पार होता।
महात्मा गांधी का जिक्र किया, जिसका पिछले दिनों प्रधानमंत्री ने एक तरह से जिक्र करते हुए कहा कि महात्मा गांधी को मूवीज़ के जरिए लोगों ने जाना। उन्होंने कहा कि एरोगेंस दिखाता है बीजेपी का और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। साथ में हिंदू शब्द का जिक्र हुआ कि इन लोगों ने एक तरह से उसे वायलेंस से जोड़ रखा है। इस पर प्रधानमंत्री ने भी आपत्ति की, आप ऐसा कैसे कह सकते
एरोगेंस भी और छोटी सोच भी भाजपाइयों की ये दिखाता है। महात्मा गांधी इतने बड़े थे कि आज उन्हें पूरे हमारे देश के लोग नहीं, पूरी दुनिया उनको जानती है। उन्होंने सिर्फ भारत के लिए नहीं, अफ्रीका में भी लोगों के लिए संघर्ष लड़ा। और उस महात्मा गांधी को ये कहना कि जी मूवीज़ के जरिए लोग जानते हैं, मूवीज़ के जरिए लोग एक्टर्स को जानते हैं, फिल्मी एक्टर्स को, जो आज कुछ बीजेपी की पार्टी में भी है। महात्मा गांधी का योगदान बहुत बड़ा है और उनकी आइडियोलॉजी बहुत बड़ी है और उन्होंने देश को देश बनाने के लिए बहुत बड़ा योगदान रहा। और मुझे लगता है कि इस पर प्रधानमंत्री जी को माफ़ी मांगनी चाहिए।
जी, हिंदू को लेकर जो है, उस मुद्दे को लेकर जो बहस है उसे आप कैसे देखते हैं? Rahul Gandhi ने जिक्र किया कि आप सभी धर्म बताता है कि हिंसा नहीं करना चाहिए।
वही जैसे महात्मा गांधी जी वाली बात पर वैसे ही हिंदुइज्म को छोटा करने की बात बीजेपी के लोग कर रहे हैं। सनातन धर्म सदियों से चल रहा है, इतना बड़ा धर्म है कि आज पूरे विश्व में हिंदू बैठे हैं और उस हिंदू धर्म को भी बीजेपी के लोग सिर्फ अपना धर्म बना के छोटा करने की बात कर रहे हैं। इससे मुझे लगता है जितने भी हिंदू लोग हैं उनको भी ठेस पहुंचेगी। सो ये धर्म की राजनीति है। बीजेपी को पिछली जनरल इलेक्शन के रिजल्ट देख के भी मुझे लगता है जो यूपी में रहा बंद कर देनी चाहिए, क्योंकि सिर्फ धर्म की राजनीति करके लोगों को बांटकर आप इस देश को नहीं चला सकते। लोगों को काम चाहिए, लोगों को डेवलपमेंट चाहिए और धर्म सभी का है। हिंदू धर्म का सभी लोग सम्मान करते हैं और सारी पार्टियों में हिंदू है, सारी पार्टियों में दूसरे धर्मों के लोग हैं। ये देश सभी धर्म के लोगों को इकट्ठे साथ लेकर आगे बढ़ सकता है और ये बात बीजेपी को समझनी चाहिए।
आज एलओपी ने जो राज्यसभा में मल्लिकार्जुन खड़गे ने प्रेसिडेंट के एड्रेस पर अपनी बात रखी, उन्होंने कहा कि हम उससे इत्तेफाक नहीं रखते, वो पूरी तरह से बीजेपी की प्रशंसा से भरा हुआ था द्रौपदी मुर्मू का स्टेटमेंट।
देखिए, बिल्कुल उनकी स्टेटमेंट सही है, क्योंकि जो प्रेसिडेंट जी का एड्रेस है वो जो बीजेपी की सरकार ने उनको लिख के दिया वही उन्होंने पढ़ दिया। क्योंकि प्रेसिडेंट एड्रेस को ठीक है, कहने को प्रेसिडेंट एड्रेस होता है, लेकिन जो सरकार लिख के देती है वही पढ़ते हैं। ठीक है, उन्होंने अपनी बड़ी बड़ी बातें कि जी ऐसे कर दिया, ऐसे कर दिया, लेकिन प्रैक्टिकली ग्राउंड पे कहीं किसानों को कुछ नहीं मिल रहा, कहीं व्यापारियों को कुछ नहीं मिल रहा, कहीं जो देश के नौजवान हैं उनको कुछ नहीं मिल रहा। देश की महिलाओं के लिए बड़ी बड़ी बातें कही की गई हैं, लेकिन प्रैक्टिकली ग्राउंड पर जो आउटपुट है वो ज़ीरो है। अगर ग्राउंड पे लोगों को मिल रहा होता तो किसान पंजाब के धरने धरने पर ना बैठे होते। अगर ग्राउंड पे मिल रहा होता तो मोदी जी आप जो 400 पार 400 पार कह रही थी बीजेपी, वो आंकड़ा 400 से पार होता। ग्राउंड पर रियलिटी कुछ और है और प्रेसिडेंट एड्रेस में कुछ और है। ग्राउंड के जो जनरल इलेक्शन के रिजल्ट थे उन्होंने भी बताया है।
जी, नीट एग्जाम को लोकसभा में उन्होंने कहा कि हमें यहाँ से सदन से एक मैसेज देना चाहिए जो बच्चे प्रभावित हैं उनके लिए, लेकिन इस सरकार इस पर चर्चा के लिए तैयार नहीं है।
देखिए, सदन की कार्रवाई इसीलिए होती है कि हम देश के लोगों के जो मुद्दे हैं उन पर चर्चा कर सकें। आज पूरे देश के जो युवा हैं वो चाहते हैं कि नीट पर चर्चा हो और उस पर कोई समाधान, कोई हल निकल के आए कि हम उस एग्ज़ाम जिसमें बहुत बड़ी धांधली हुई है, सरकार क्या कर रही है। और हम लोगों के प्रतिनिधि हैं, अगर सरकार को लोगों ने चुना है तो विपक्ष को भी लोगों ने चुना है। और विपक्ष सिर्फ ये मांग कर रहा था कि एक दिन, क्योंकि पूरे देश के युवा उम्मीद कर रहे हैं कि हम इतना बड़ा जो मुद्दा है जिसमें धांधली हुई है कि हमारे विपक्ष के लोग, सत्ता के लोग चर्चा करेंगे और कोई समाधान निकालेंगे। लेकिन साढ़े चौदह करोड़ एक दिन पर खर्च होता है सदन में, वहाँ पर जो इम्पोर्टेंट मुद्दा है उस पर चर्चा करने के लिए तैयार नहीं है। और वहाँ आज राजनाथ सिंह जी ने भी कहा एक जी परंपरा है, राष्ट्रपति के भाषण पर अगर अब अगर मतलब कि डिबेट हो रहा है तो उस पर डिबेट करनी चाहिए। परंपरा तो फिर स्पीकर को चुनने की भी थी कि जी डिप्टी स्पीकर अपोजिशन से बनता है, ठीक है, जो आप ने कुछ करना है तो उसमें परंपरा आ जाती है। अगर अपोजिशन कोई मुद्दा उठाती है तो उसमें कह देते हैं जी ये परंपरा के अगेंस्ट है। लेकिन जो लोगों की इलेक्शन होती है, जो लोग चुन के यहाँ आते हैं, उनकी ये जिम्मेवारी बनती है कि जो मौके का मुद्दा है जिसको लोग सुनना चाहते हैं उस मुद्दे पर चर्चा करें। और सबसे बड़ा मुद्दा पूरे देश में नीट का है और इसी से हम लोगों की संवेदनशीलता कि हम इसको लेके कितने गंभीर हैं वो इसी से सिद्ध होगी अगर हम उस पर चर्चा करेंगे और कोई अच्छा समाधान लेके आएंगे। क्योंकि हो सकता है कोई अपोजिशन के किसी मेंबर के पास, किसी पार्टी के पास कोई ऐसा समाधान हो, कोई ऐसा हल हो कि आने वाले समय में ऐसी कोई दिक्कत, कोई धांधली ना हो।